वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। तो इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले कि क्या Roman Reigns के लिए SURVIVOR SERIES के बाद ROYAL RUMBLE के लिए एक काफ़ी बड़ा CHALLENGER मिल चुका है, तो इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है इस बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड ऑल्सो फिन बैलर के लिए काफ़ी बड़े प्लान्स होने वाले हैं इन फ्यूचर, तो इसको भी लेकर एक काफ़ी बड़ी अपडेट है। और वुमेन्स वॉर गेम मैच के अंदर हमें फिफ्थ सुपरस्टार कौन देखने को मिलेगा, तो इसको भी लेकर एक काफ़ी बड़ी स्पॉयलर देखने को मिल चुकी है, इस थिंग के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। एंड SURVIVOR SERIES 2022 के अंदर और भी मैचेस हमें आज के मंडे नाइट रॉ के अंदर कंफर्म होते हुए दिखाई देते हैं, तो उन सारी थिंग्स के ऊपर भी बात करेंगे। एंड अंड्राडे को भी लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिली है और SURVIVOR SERIES का प्रेस कॉन्फ्रेंस हमें देखने को मिलेगा एंड और भी अच्छी खासी अपडेट होने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। सो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं एंड टॉपिक की शुरुआत करते हैं JOHNY GARGANO की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि JOHNY GARGANO का हमें थीम सॉन्ग चेंज होते हुए दिखाई दे चुका है और JOHNY GARGANO का जो हमें रेबल हार्ट थीम सॉन्ग देखने को मिलता था वो थीम सॉन्ग अब ड्रॉप कर दिया गया है। अब हमें नया थीम सॉन्ग देखने को मिल रहा है JOHNY GARGANO का। और JOHNY GARGANO के इस नए थीम सॉन्ग को लेकर कोई भी उतना खुश नहीं है, यानी कि डब्ल्यू फैंस इसको लेकर बिल्कुल भी खुश नहीं है। तो ये कुछ हमें यहाँ पर नया थीम सॉन्ग देखने को मिल रहा है JOHNY GARGANO का। होप करते हैं कि आगे चल के काफ़ी बढ़िया लगे, नहीं तो फिलहाल के टाइम पे JOHNY GARGANO का जो थीम सॉन्ग हमें नया वाला देखने को मिल रहा है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा बेकार रिएक्शन देखने को मिल रहा है। तो देखते हैं वैसे हमें फ्यूचर में क्या देखने को मिलता है इस थीम को लेकर। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है फिन बालर को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि रसल वोल्ट्स की तरफ से एंड ऑल्सो जो कि हमें यहाँ पर लुइस डेंजर की तरफ से भी काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिलती है फिन बैलर को लेकर, जहां पर इनका ये कहना था कि जो फिन बैलर थे वो ट्रिपल एच के काफ़ी पुराने प्रोजेक्ट थे और फिन बैलर ही पहले ऐसे सुपरस्टार थे जिनको न्यू जापान प्रो Wrestling से साइन किया गया था काफ़ी बड़े सुपरस्टार के तौर पे। तो यहाँ पर जो फिन बैलर है उनको लेकर काफ़ी बड़े प्लान्स हमें देखने को मिलेंगे ट्रिपल एच की तरफ से। जो भी प्रोजेक्ट था जो ट्रिपल एच का फिन बैलर को लेकर, वो हमें एक बार फिर से देखने को मिलेगा फिन बालर के ऊपर। तो ये कुछ हमें यहाँ पर काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिल रही है। इसका मतलब कि फिन बैलर के लिए काफ़ी कुछ बड़े प्लान्स होने वाले हैं। अब देखते वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलता है फिन बैलर को लेकर। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि मिया यिम को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि मिया यिम का नेम चेंज हमें देखने को मिल चुका है और मिया यिम का जो हमें नया नेम देखने को मिल रहा है वो मिशन है। यस, इनका निक नेम रखा गया था लेकिन अब ये नेम चेंज होते हुए दिखाई दे चुका है। अब मिया यिम का हमें नया नाम देखने को मिल रहा है मिशन, जैसा कि आप यहाँ पर देख भी सकते हो। तो मिशन हमें नया नेम देखने को मिल रहा है जो कि ऑफिशियली हो चुका है मिया यिम का। वैसे इस नए नेम के ऊपर आप लोगों का क्या कहना है भाई, कमेंट के अंदर जरूर बता देना, क्या नया नेम सही है या फिर पुराना ही सही था। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है। सो ये अपडेट है SURVIVOR SERIES के प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि डब्ल्यू ऑफिशियल करते हुए दिखाई देती है कि हमें SURVIVOR SERIES का प्रेस कॉन्फ्रेंस देखने को मिलेगा 26 नवंबर को, यानी कि मॉर्निंग में चांसेस है कि हमें ये SURVIVOR SERIES का प्रेस कॉन्फ्रेंस देखने को मिले, यानी कि SURVIVOR SERIES का प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हमें देखने को मिलेगा जैसा क्राउन ज्वेल का देखने को मिला था। अब देखते वैसे हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या कुछ देखने को मिलेगा, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना वैसे भी press conference. And also press conference को लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्पॉइलर भी देखने को मिला है और ये स्पॉइलर लुइस डेंजर की तरफ से है। तो इनका ये कहना है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर Roman Reigns चाइल्डिश कहते हुए दिखाई देंगे जो कि ड्रू मैकेंटायर को, देन इसके बाद ड्रू मैकेंटायर कन्फ्रंट करते हुए दिखाई देंगे Roman Reigns को एंड इसी कन्फ्रंटेशन में हमें पॉल हेमन बाइट करते हुए दिखाई देने वाले हैं ड्रू मैकेंटायर को। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाला है, यानी कि पॉल हेमन ड्रू मैकेंटायर को काट लेंगे। तो ऐसा कुछ यहाँ पर रिपोर्ट्स देखने को मिल रही है। अब देखते हैं वैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर हमें क्या कुछ देखने को मिलेगा, लेकिन यही कुछ अपडेट है लुइस डेंजर की तरफ से कि पॉल हेमन हमें बाइट करते हुए दिखाई देंगे ड्रू मैकेंटायर को। तो अगर ऐसा कुछ देखने को मिलेगा तो भाई देखना इंटरेस्टिंग रहेगा प्रेस कॉन्फ्रेंस को, मतलब क्या कुछ हमें देखने को मिलता है। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है अंड्राडे की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि अंड्राडे की तरफ से उनके Instagram अकाउंट पर एक इंटरेस्टिंग पोस्ट देखने को मिलता है, जहां पर अंड्राडे बाय करते हुए दिखाई देते हैं, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो। और यहां पर ऑल एलिट Wrestling का जो भी कैरेक्टर है उस कैरेक्टर को एक तरीके से बाय करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो सीधा यहां पर क्लियरली देखने को मिल रहा है कि जो अंड्राडे और सैमी गवेरे का बैक स्टेज में हमें जो कि झड़प देखने को मिली थी, यानी कि जो झगड़ा देखने को मिला था, और उसमें सैमी गवेरा को काफ़ी अच्छा खासा पुश किया जा रहा है और अंड्राडे को भगा दिया गया है ऑल एलिट Wrestling के बैक स्टेज से। अभी तक वो सस्पेंडेड है। तो ऐसे में यहाँ पर अंड्राडे बिल्कुल भी खुश नहीं है इस चीज़ को लेकर और क्लियरली हमें यहाँ पर यह देखने को मिल रहा है कि जो अंड्राडे हैं वो क्विट करना चाहते हैं ऑल एलिट Wrestling और बाय भी कहते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो देखते वैसे हमें फ्यूचर में क्या कुछ देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे अंड्राडे एक तरीके से लग रहा है कि क्लियर कहते हुए दिखाई देते हैं कि वो ऑल एलिट Wrestling को छोड़ना चाहते हैं। अब देखते वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलता है। और अंड्राडे डब्ल्यू के अंदर ईजिली आ भी सकते हैं क्योंकि शार्लेट फ्लेयर की काफ़ी अच्छी खासी पहचान है और टॉप स्टार है डब्ल्यू के अंदर, तो ऑब्वियसली वो लाते हुए दिखाई दे सकती हैं अंड्राडे को एक बार फिर से डब्ल्यू के अंदर। तो देखते वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलता है अंड्राडे को लेकर। तो बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है SURVIVOR SERIES के एक और मैच के कंफर्म होने के बारे में, और ये मैच हमें देखने को मिलेगा ट्रिपल थ्रेट, और ट्रिपल थ्रेट मैच देखने को मिलेगा Seth Rollins versus Bobby Lashley versus Theory का, यानी कि सेथ, बॉबी और थियरी ये तीनों सुपरस्टार एक ही मैच के अंदर कंपीट करते हुए दिखाई देंगे SURVIVOR SERIES 2022 के अंदर for the United State Championship. तो देखते भाई इन तीनों सुपरस्टार्स में से हमें कौन सा सुपरस्टार जीतते हुए दिखाई देता है, क्योंकि तीनों सुपरस्टार काफ़ी तगड़े हैं और थियरी को काफ़ी अच्छा खासा बुक किया भी जा रहा है। और जैसा कि आज के मंडे नाइट रॉ के अंदर हमने देखा, थियरी बॉबी लैशली से तो डर नहीं रहते, वैसे भाग गए, फिर भी कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा मोमेंटम बना हुआ है तीनों सुपरस्टार का। अब देखते हैं इनमें से हमें कौन सा बंदा यूएस चैंपियनशिप को जीतते हुए दिखाई देगा।
ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है। एंड बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है कि वुमेन्स वॉर गेम के अंदर फिफ्थ मेंबर हमें कौन देखने को मिलने वाला है। तो इसको लेकर एक काफ़ी इंटरेस्टिंग स्पॉइलर है। वैसे जैसा हमें यहाँ पर दिखाया गया है, मतलब कि कौन सा मेंबर हमें देखने को मिलेगा, और जैसा ग्राफिक देखने को मिल रहा है, मैच कार्ड देखने को मिल रहा है जो कि वुमेन्स वॉर गेम मैच का, उसमें कहा जा रहा है कि जो हुडी पहनी हुई यहाँ पर सुपरस्टार देखने को मिल रही है वो सासा बैंक्स है, क्योंकि थोड़ा थोड़ा नीला हेयर है। एंड ऑल्सो और भी बहुत सारे स्पेकुलेशंस देखने को मिल रहे हैं। लेकिन यहाँ पर एक रिपोर्ट देखने को मिली है लुइस डैंजर की तरफ से, जिनका ये कंफर्म करना है कि जो बैकी लिंच है वो हमें देखने को मिलने वाली है वुमेन्स वॉर गेम के मैच के अंदर, और वो होंगी फिफ्थ सुपरस्टार। तो ये कुछ हमें यहाँ पर रिपोर्ट देखने को मिल रहा है, यानी कि जो फिफ्थ सुपरस्टार देखने को मिलेंगी वुमेन्स वॉर गेम मैच के अंदर वो कोई और नहीं, वो बैकी लिंच ही देखने को मिलेंगी। तो देखते हैं वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलता है, क्या सही में बैकी लिंच देखने को मिलती है या फिर कोई और ही सुपरस्टार देखने को मिलती है। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो यह अपडेट हमें देखने को मिल रहा है Roman Reigns के नेक्स्ट CHALLENGER को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि Roman Reigns के लिए हमें नेक्स्ट CHALLENGER देखने को मिल चुका है, जिसने आज के मंडे नाइट रॉ के अंदर ही चैलेंज कर दिया है Roman Reigns को for the undisputed universal championship के लिए। और ये सुपरस्टार कोई और नहीं, ये सुपरस्टार केविन ओवेंस है। तो केविन ओवेंस का जैसा हमें आज प्रोमो देखने को मिला, जहां पर उनका ये कहना था कि survivor series के अंदर वो Roman Reigns के लिए आ रहे हैं एंड then उसके बाद वो टाइटल के लिए भी चैलेंज करते हुए दिखाई देंगे, और चैलेंज करते हुए दिखाई देते भी हैं मंडे नाइट रॉ के अंदर कि उसके बाद वो टाइटल के लिए जाने वाले हैं। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर केविन ओवेंस की तरफ से देखने को मिलता है, यानी कि केविन ओवेंस क्लियर कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि वो अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल चैंपियनशिप का जो टाइटल रेन है Roman Reigns का, वही एंड करते हुए दिखाई देंगे। अब देखते हैं वैसे हमें नेक्स्ट CHALLENGER कौन देखने को मिलता है, लेकिन केविन ओवेंस ने यहाँ पर चैलेंज कर दिया है Roman Reigns को, और हो सकता है कि ROYAL RUMBLE के अंदर मे भी हो सकता है इनका भी मैच देखने को मिल जाए, Roman Reigns versus Kevin Owens. अब देखते हैं वैसे Roman Reigns वर्सेस सेमस देखने को मिलता है या फिर Roman Reigns versus Kevin Owens देखने को मिलता है, क्योंकि दोनों सुपरस्टार्स को लेकर काफ़ी अच्छे खासे स्पेकुलेशंस हैं। तो आपके क्या थॉट्स है, क्या ओपिनियन है, वो मुझे कमेंट के अंदर जरूर बता देना। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।